दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरा चैनल पे। मेरा चैनल का नाम है INDIA। मैं लोटन फिर लेके आया हूँ एक नया वीडियो। देख सकते हैं हमारे पास 15 इंच का एक Videocon का टीवी है। इस टीवी का प्रॉब्लम दिखाऊंगा, सॉल्यूशन करके बताऊंगा, तो हमारा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। और मेरा चैनल पे जो नया दोस्त है उसको कहूँगा मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेके आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, इस टीवी का प्रॉब्लम क्या है वो बता देता हूँ। दोस्तों, जब मैं टीवी को पावर देता हूँ, पावर देने के बाद हमारा पावर इंडिकेटर जल जाता है। जलने के बाद जब मैं टीवी को स्टैंड बाई से रिलीज करता हूँ, रिलीज करने के बाद रिलीज भी हो जाता है। रिलीज होने के बाद कैसे पिक्चर आ रहा है देखिए, पूरी तरह से हमारा ग्रीन होके पिक्चर आ रहा है और हमारा हल्का सा एक लिखा दिख रहा था लेकिन वो भी मिट गया है। मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम है वो हमारा पूरी तरह से ग्रीन का प्रॉब्लम है। इसका, इसके लिए क्या करना है ये देखना पड़ेगा, इसका कहाँ से प्रॉब्लम आया है, मेन पीसीबी से या हमारा जो बेसबोर्ड होता है ट्यूब का, वो बेसबोर्ड से प्रॉब्लम हो सकता है। इसीलिए क्या करेंगे, पहले टीवी को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद देखेंगे हमारा कहाँ पे प्रॉब्लम है। ठीक है दोस्तों, क्या करते हैं, पहले टीवी को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों मैंने टीवी को ओपन कर चुका हूँ। ओपन करने के बाद ये रहा हमारा 15 इंच का जो CRT ट्यूब है वो वाला, और ये रहा हमारा जो जो योक कॉयल होता है, और ये रहा बेसबोर्ड, और ये रहा मेन पीसीबी। दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम आया है, जो ग्रीन का प्रॉब्लम है, पूरी तरह से ग्रीन होके पिक्चर आ रहा है, वो वाला प्रॉब्लम आ रहा है हमारा बेसबोर्ड से। क्यों बेसबोर्ड से आ रहा है दोस्तों, ये तीनों कलर का कंट्रोल में लेता है, कंट्रोल में कंट्रोलर बोर्ड जो होता है वो वाला बोर्ड हमारा बेसबोर्ड होता है। इस बोर्ड बेसबोर्ड पे ही प्रॉब्लम है। एक चीज़ गौर कीजिए, मेरा जो ट्यूब है, ट्यूब का जो नेक है, नेक पे जो बेस लगाया हुआ है, बेस पे हमारा तीन कलर होता है, हीटर होता है, हमारा जी टू होता है और गाउन होता है। इसका जो तीनों कलर का जो पॉइंट है, तीनों कलर पे सेम टू सेम हमारा, आ, थोड़ा सा ज़्यादा थोड़ा सा कम होगा, वोल्टेज रहेगा। इसलिए इस वोल्टेज को चेक करेंगे। पहला नंबर तो ये वाला हमारा दिख रहा है, ये वाला ब्लू वाला दिख रहा है, ये वाला ब्लू वाला हमारा कितना वोल्टेज दिख रहा है, हमारा 143 वोल्ट दिख रहा है। और उसके बाद हम लोग चेक करेंगे रेड पर, ये वाला हमारा रेड का पॉइंट है, रेड पॉइंट पे 150 दिख रहा है। देखिए हमारा, अ, 43 और 50 पे कोई थोड़ा सा डिफरेंस है। और उसके बाद जी पे चेक करेंगे, जी मतलब रेड मतलब आर मतलब रेड और बी मतलब ब्लू और जी मतलब हमारा ग्रीन। जो आज का प्रॉब्लम आया है, ग्रीन पूरी तरह से फुल है, इसीलिए ग्रीन पे ही प्रॉब्लम है। और ग्रीन का वोल्टेज चेक करेंगे इस वाला पॉइंट पे। इस वाला पॉइंट पे चेक करने से पता चलता है हमारा जिस, जिस पे हमारा 150, 143 इतना होना चाहिए था, वहाँ पे हमारा 24 वोल्ट आ रहा है। ये वोल्टेज हमारा 24 क्यू है, ये पता होना चाहिए कहाँ पे प्रॉब्लम है, वो पता होना चाहिए। इसीलिए एक एक चीज़ को चेक करेंगे। एक तो होता है हमारा मेन बोर्ड से जब कलर नहीं आएगा तो इस पर ज़्यादा वोल्टेज हो जाएगा, लेकिन इतना कम क्यों है ये वाला हो पता होना चाहिए। ये वाला जो ट्रांजिस्टर, फिल्टरिंग ट्रांजिस्टर दिया गया है, ये फिल्टरिंग ट्रांजिस्टर का प्रॉब्लम हो सकता है या जेनर डायोड का प्रॉब्लम हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। इसीलिए पहले इसको चेक करेंगे, उसके बाद देखेंगे हमारे ट्यूब पे शॉर्टेज है क्या नहीं। ट्यूब पे शॉर्टेज हो जाएगा तो इस वाला वोल्टेज प्रॉब्लम, वोल्टेज जो प्रॉब्लम दे रहा है ये भी दे, देख सकता है, वो वाला वोल्टेज ड्रॉप कर देगा ट्यूब शॉर्ट होगा तो। लेकिन ट्यूब को सही तरीके से पहचानने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, ये वाला जो बेस बोर्ड है बेस बोर्ड को अच्छी तरह से चेक करना पड़ेगा। इसीलिए क्या करते हैं, एक एक ये जो ग्रीन वाला जो पॉइंट है, ग्रीन पे जो जो पार्ट लगाया हुआ है उसको अच्छी तरह से चेक कर लेते हैं। दोस्तों आप आता हो इसका प्रॉब्लम कैसे सॉल्यूशन निकालते हैं। दोस्तों इसका जो तीनों पॉइंट दिख रहा है, ग्रीन, रेड और हमारा ब्लू, ये तीनों का कलर का प्रॉब्लम, green colour का प्रॉब्लम आया है। इसीलिए मैंने जो बताया था ट्यूब का फॉल्ट होगा तो ये प्रॉब्लम, प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा, उसको ट्यूब का सॉल्यूशन निकालना पड़ेगा। इसीलिए मैंने क्या किया, ये वाला बेस बोर्ड से हम मैं ये जो ट्यूब का जो बेस होता है, बेस का जो ग्रीन का कनेक्शन है, ग्रीन का कनेक्शन हटा दिया। ग्रीन का कनेक्शन हटा देने के बाद हमारा पिक्चर कैसे आ रहा है देखिए, हमारा स्नो है, मतलब हमारा टीवी पे जो ग्रीन का शॉर्टेज का प्रॉब्लम है वो हमारा ट्यूब से शायद नहीं है, नहीं है ट्यूब पे, ट्यूब पे हमारा प्रॉब्लम नहीं है। इसीलिए ट्यूब का कनेक्शन खोल देने के बाद भी ये वाला पॉइंट पे हमारा वही वोल्टेज दिख रहा है जो 22 या 19 जो भी वोल्टेज होता है वही वोल्टेज दिख रहा है। क्योंकि ये वाला कनेक्शन हमारा शॉर्टेज हो जाता तो मैं जब इसको ओपन कर दिया, ओपन कर देने के बाद हमारा वही प्रॉब्लम रहता, वही, वही, वही प्रॉब्लम इस पे रहता, वो शॉर्टेज का जो ग्रीन का फुल कलर का वो वाला प्रॉब्लम रहता। और यहाँ पे क्या होता, हमारा ये वाला जो पॉइंट पे वोल्टेज नहीं था वो वाला वोल्टेज आ जाता, लेकिन ये वाला पॉइंट को खोलने के बाद भी हमारा वोल्टेज नहीं है, क्योंकि ये वाला सेक्शन पे अभी तक प्रॉब्लम है। हमारा ट्यूब कनेक्शन खोलने के बाद भी हमारा वोल्टेज नहीं आ रहा है। इसीलिए क्या करते हैं, इस वाला कनेक्शन को देख लेते हैं। ये वाला तो हमारा ढाई, जो हमारा 180 वोल्ट का कनेक्शन है और इस पे रेजिस्टेंस देख के हमारा ये वाला पॉइंट पे दिया गया है। इस वाला पॉइंट पे हमारा आना चाहिए था वही जो 180 वोल्ट के जगह पे 140 150 आना चाहिए था, लेकिन वो वाला वोल्टेज नहीं आ रहा है। देखिए ये जो पॉइंट पे हमारा रेजिस्टेंस लगाया हुआ है, ये वाला रेजिस्टेंस और ये वाला रेजिस्टेंस सेम है, लेकिन इस वाला पॉइंट पे देखिए, ये वाला पॉइंट पे हमारा 119, 132 ये फिकरिंग होते रहता है जब तक कलर का सिस्टम रहेगा। और इस वाला पॉइंट पे देखिए हमारा 12 वोल्ट आ रहा है, मतलब हमारा ये वाला ट्रांजिस्टर सेक्शन पे भी अभी तक प्रॉब्लम रह गया है। इसलिए क्या करते हैं, एक एक ट्रांजिस्टर को खोलेंगे और इसका जो सपोर्टेड जो हमारा डायोड दिया गया है, रेजिस्टेंस दिया गया है, उसको चेक कर लेंगे।
दोस्तों मैंने ये वाला ये जो हमारा सर्किट है, सर्किट पे जो इस वाला जो तीनों रेजिस्टेंस लगाया हुआ होता है, जो तीनों कलर को कंट्रोल में कंट्रोल करने के लिए जो वोल्टेज देता है, वो वाला वोल्टेज पे हमारा प्रॉब्लम है। ये वाला जो सिस्टम पे हमारा रेजिस्टेंस लगाया हुआ था, जो green colour सेक्शन पे हमारा ये जो तीनों ट्रांजिस्टर लगाया है, तीनों ट्रांजिस्टर का वोल्टेज देने के लिए एक रेजिस्टेंस लगाया था, वो वाला रेजिस्टेंस हमारा काट गया है, वो वैल्यू घट घट गया है, इसीलिए ही हमारा ये वाला वोल्टेज हमारा पहुंच नहीं रहा है। और वोल्टेज पहुंचने नहीं पहुंचने के कारण हमारा सिस्टम पे जो green colour का प्रॉब्लम आया है, वो green colour का प्रॉब्लम आया है। इसीलिए दोस्तों क्या किया मैंने, ये वाला रेजिस्टेंस को मैंने ओपन कर चुका हूँ। ओपन करने के बाद ये वाला रेजिस्टेंस का नंबर आप लोग शायद देख सकते हैं, फिफ्टीन के, ये वाला फिफ्टीन के का रेजिस्टेंट था। ये वाला फिफ्टीन के रेजिस्टेंट हमारा ख़राब हो चुका है, ये वाला वैल्यू शिफ्ट हो चुका है, ये हाई हो चुका है या ख़राब काट गया है। लेकिन दोस्तों ये वाला रेजिस्टेंस को मैंने जब ये वाला रेजिस्टेंस को चेक किया तो ये वाला रेजिस्टेंस हमारा फिफ्टीन के दिख रहा था और इसका कलर कोड भी दिख रहा है। आप लोगों को कलर कोड पहचानने आएगा तो पता चल जाएगा ये फिफ्टीन के का है। और इसका बदले में मेरे पास एक बारह के का एक ट्वेल्व के का हमारा एक रेजिस्टेंस था, वो रेजिस्टेंस को मैंने इसको कनेक्ट कर दूंगा। कनेक्ट करके देखेंगे हमारा जो वोल्टेज का शिफ्टिंग का प्रॉब्लम था वो वोल्टेज शिफ्ट हो गया था, वोल्टेज नहीं था, वो वाला वोल्टेज आता है कि नहीं। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैं ये वाला रेजिस्टेंस को कनेक्ट कर चुका हूँ और कनेक्ट कर देने के बाद जो हमारा इस वाला पॉइंट पे जो ग्रीन वाला जो पॉइंट था, ग्रीन वाला पॉइंट पे हमारा वोल्टेज नहीं था। इस वाला पॉइंट पे देखिए हमारा one thirty five thirty four fifty forty eight इतना वोल्टेज आ चुका है। जो वोल्टेज आना चाहिए फिफ्टी का अंदर में जो वोल्टेज आना चाहिए वो वोल्टेज आ चुका है। और ये वाला रेजिस्टेंट पे देखिए जो तीनों पॉइंट पे सेम सेम वोल्टेज होना चाहिए, करीब करीब वोल्टेज होना चाहिए, वो वाला वोल्टेज को फिर से चेक करवा देता हूँ। ये तो ग्रीन का वोल्टेज हमारा आ गया है one forty seven, one thirty eight इतना आ रहा है। और रेड कलर पे चेक करेंगे, वही देखिए one forty two thirty voltage आ रहा है। और ये वाला ब्लू पे चेक करेंगे, ब्लू पे चेक करने के बाद देखेंगे, देखिए वही वोल्टेज आ रहा है थर्टी, थर्टी टू नाइनटीन इतना वोल्टेज तो अप डाउन करेगा, नहीं तो हमारा सिस्टम पे पिक्चर कंट्रोल में नहीं आएगा। मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम था, इस वाला पॉइंट पे हमारा वोल्टेज था और इस वाला पॉइंट पे हमारा अठारह वोल्ट जीरो वोल्ट हो गया था। मतलब ये वाला पॉइंट पे हमारा वोल्टेज नहीं था, इस रेजिस्टेंस काट गया था। इस रेजिस्टेंस का लगाने पर लगाने के बाद हमारा जो स्क्रीन पे जो स्नो होना चाहिए वो वाला स्क्रीन आ चुका है। देख सकते हैं हमारा स्क्रीन आ चुका है और मैं इसको ए बी से ए बी पे ट्रांसफ़र कर दूंगा।
दोस्तों देखिए हमारा जो पिक्चर नहीं था वो green colour पे पिक्चर आ रहा था और हमारा स्क्रीन पे पूरी तरह से green colour का स्क्रीन था और हमारा पिक्चर कोई भी नहीं था, वो वाला प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम हमारा बेस बोर्ड से आया था। बेस बोर्ड का जो वोल्टेज, जो green colour का जो वोल्टेज मिलना चाहिए जो रेजिस्टेंस पे, वो रेजिस्टेंस जो हमारा ट्रांजिस्टर को वोल्टेज देता है कलर फिल्टरिंग करने के लिए, वो वाला रेजिस्टेंस हमारा काट चुका था। ये वाला रेजिस्टेंस हमारा काट गया था और काटने के कारण ही हमारा ये वाला पॉइंट पे वोल्टेज नहीं पहुंच रहा था और वोल्टेज नहीं आने के कारण ही हमारा जो green colour पे निक पे जो वोल्टेज होना चाहिए 134, 140 जो होना चाहिए, 49 तक होना चाहिए, वो वाला वोल्टेज हमारा नहीं पहुंचने के कारण ही ये वाला वोल्टेज जब ड्रॉप हो जाएगा तो green colour हाई हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, मेरा तो इस वाला प्रॉब्लम पॉइंट पे जो रेजिस्टेंस था वो रेजिस्टेंस काट किया था, मैंने नया वाला लगा चुका हूँ और लगाने के बाद इस वाला पॉइंट पे वोल्टेज आ चुका है और तीनों पॉइंट पे हम तीनों कलर पे हमारा करीब करीब वोल्टेज है, इसीलिए हमारा पूरी तरह से क्लियर वोल्टेज आ चुका है। मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका है। इसी तरह का नया नया वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना, जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।